नमस्कार दोस्तों कर्षना एकेडमी के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है दोस्तों हम टोपिक पढ़ रहे थे राजस्तान की इस्तापत्यकला के अंतरगत राजस्तान की छत्रियां और कुछ चत्रियों के बारे में अध्यन कर चुके हैं आईए दोस्तों आज इस टोपिक को आगे और कंटिन्यू करते हैं देखेगा जो हमने राजस्तान की कुछ चत्रियां पढ़ी थी उसके पस्चार देखेगा हम यूँ कह सकते हैं देखेगा दोस्तों राजस्तान में एक छत्री है और देखेगा इस छत्री का नाम है महराणा प्रताप की छत्री महराणा प्रताप की छत्री महराणा प्रताप की छत्री का इस्तित है इस छत्री का निर्मान किसने करवाया था और ये किस बांद के किनारे है ये दोस्तों इस छत्री से समंदित आपके एकजाम में परशन बन सकते है महराणा प्रताप की छत्री का इस्तित है दोस्तों जब हम मेवाड का इतियास पढ़ते हैं तो उसके नत्रगत हम ये पढ़ते हैं कि महराणा प्रताप का जन्म जरूर 9 माई 1540 के दिन कुम्बलगड रासमन में हुआ था इनका राज्य भी से गोगुंदा उदेपूर में ह हुआ था जो इनकी पहली राजदानी थी फिर महराणा प्रताप ने अपनी राजदानी कुम्बलगड को बना लिया था और महराणा प्रताप के अंतिम समय में इनकी राजदानी चावंड थी दोस्तों चावंड को महराणा प्रताप ने राजदानी 1585 इस्वी में बनाया और दोस्तों वो गाव एक बहुत बड़ा नाशूर बन जाता है और इसी के चलते 1567 में इस भी में माराणा परताप जैसे वीर पूरुष की मरत्यू हो जाती है। माराणा परताप देखेगा अब देखेगा माराणा परताप की मरत्यू जरूर चावंड में होई थी लेकिन दोस्तों चावंड से कुछी दूरी पर देखेगा चावंड से कुछी दूरी पर एक बांध इस्तित है देखेगा चावंड से कुछी दूरी पर क्या इस्तित है ए तो दोस्तों उस बांध का नाम है केजड़ बांध महाराना प्रताथ की छत्री आपसे पूछ लिया जाए कि कौन से बांध के किनारे है तो केजड़ बांध के इस्तित है देखिएगा चावंड के पास में एक गाउं पड़ता है और उस गाउं का नाम बताओ क्या बांडोली बांडोली नामक गाउंवे और बताओ बांडोली नामक जो गाउंवे वो का इस्तित है चावंड के पास जो महाराना प्रताथ की अंतिम या तीसरी राजदानी थी और दोस्तों चावंड का प्रता है चावंड उदेपूर जिले में इस्तित है ये देखेगा इस जगे पर महाराना परताप की छत्री है दोस्तों जब महाराना परताप की मरत्य हुई थी तो ये छत्री इस बांद के किनारे थी लेकिन ये छत्री इस बांद के बहाऊ सित्र में थी इसके बहाऊ सित्र में थी जब अच्छी बारिश हुई और और इसके बाद में दोस्तों जब ये बांद पूर्ण रूप से बहra तो वरतमान में चत्री इस बांद में डूब चुकी है इसका उपर का कुछी पार्ट दिकाई देता है दनर रखेगा वरतमान में देखेगा इस चत्री की ये स्थि honен ing करेदा ओर देखेगा देखिएगा इस चत्री का निर्मान किस ने करवाया था महराणा परताप की चत्री का निर्मान किस ने करवाया था तो देखिएगा महराणा परताप के बाद में मेवाड के सासत बने थे महराणा परताप के पुत्र महराणा अमर सिंग पर्थम और दोस्तों अमर सिंग पर्थमने、 महाराणा अमरप सीन पर्थमने, जो अर्जबुदे कोक से जन्म लेते हैं, देखेगा ! इसके अलावा दोस्तों यहां स的 एक परसन और बने सकता है, कि hover महाराना परताप की चत्री में खंबे कितने है तो दोस्तों महाराना परताप की जो चत्री है वो आठ खंबो प्रटिकी है बताओ इस चत्री में टोटल खंबे कितने है पीलर्स कितने है आठ खंबे है यही एक्जाम में आपके परशन बन सकते हैं महाराना परताप की चत्री क कहां है केजड़ बांध के किनारे चावंड बांडोली उद्यपूर में स्तित है खंबे कितने हैं आठ खंबे हैं और इस चत्री का निर्मान महराणा परताप के पुत्र अमर सिंग परतम ने करवाया था यही दोस्तों आपके एकजाम में परशन बन सकते हैं इसके बाद देखिएगा राजस्तान के चत्रियों में दोस्तों राजस्तान के इतियास में एक पुरुष का नाम देखिएगा जिसका नाम राजस्तान के इतियास में एक वफादार सेनापती के रूप में फेहमस था और उनका नाम था वीर दुरगादास राठोड इनका बलीदानम जटरी का इस्तित है नंद में दूर्गादास लं राँजर्श्टान के वीर पुरूस रहे थे और ये मारवार्ड के सासक जसवन्त सींग परत्म के मुख्य शेनापति के रूप में थे जब जस्वन शिण परतम की मुर्टियों होती है जमरूद में तो दोस्तों उसके पशाद जश्वन सिंग की दोनों घर्बवती रानियों को ये जमरूद काबुल अफगानिस्तान से मारवाड लेकर आ रहे थे लेकिन उसी समय बीच रष्टे में लाहोर में उन दो रानियों ने दो पुत्रों क की अविली में केद करवाता है लेकिन दूर्गादास राटोर अपनी समझदारी और अपनी वीरता का परिच्चे देते हुए और जश्वन सिंग परतम के दोनों संतानों और दोनों रानियों को चुड़ा लेते हैं लेकिन दोस्तों दल बंजन नामक पुत्र का खीचा ता आठ इस्विम है औरंग जेव की मर्ट्यू के फसाद इन्होंने मारवार का सासक बनाया था लेकिन दोस्तों ऐसा कहा जाता है कि जब अजीद सिंग मारवार के सासक बने थे तो वहां के जो सेनिक थे वहां के जो सेनपती थे या फिर मारवार की पूरी परजा अजीद ज्जत और ज्जादा ओदा वीर दुर्गदास राठोड को मिलता था। इस कारण दोस्तों अजीत सिंग यो थे वो अजीत सिंग इस बात से परेशान सेनपतियो इस कारण दोस्तों दुर्गादास राठोड नाराज होते हैं और जीत सिंग दुर्गादास राठोड को देश्क निकाला दे देता है इस कारण दुर्गादास राठोड मारवाड की उस वीर भूमी को अपनी नम आखों से चूम कर मारवाड से निकल जाते हैं और उस समय मेवाड के सासक हुआ करते थे अमर सिंग सेकिंड ध्यान रखेगा अमर सिंग परतम तो मारणा परताप के पुत्र थे और अमर सिंग सेकिंड ने दुर्गादास राठोड को रामपुरा नामक जगें की जागिरी दी थी उसी जगे पर दुर्गादास राठोड अपन जीवन वेवतित करने लगे थे लेकिन अब दोस्तों अपने अंतिम समय में दुर्गादास राठोड उज्जेन चले गए थे और वहीं पर रहते वे इनकी मर्ति हो गई तो आप जांद रखीगा यदि आप सभीव पुचा जाए दुर्गादास राठोड की चत्री राजत्यस्तान में का इस्तित है तो दोस्तों दुर्गादास राठोड की चत्री सिप्रा नदी के किनारे इस्तित है शिप्रा नदी के किनारे और बताओ शिप्रा नदी का इस्तित है उज्जेन में और बताओ उज्जेन का इस्तित है MP में जान रखी है दोस्तों इस जगे पर हम यूँ कह सकते हैं कि सवतंतरता के इस परीचा एक बीर दुर्गादास राठोड की छत्री है तो दोस्तों ये दो छत्रियां राजस्तान की इतियास में अपना महत्वपुन योगदान रखती है एक महाराना परताब की छत्री और दूसरी दुर्गादास राठोड की छत्री इसको आपको अच्छे से याद इसलिए करना है क्योंकि दुर्गदास राटोड का योगदान राजस्तान की इतियास और मारवार की इतियास में रहा था लेकिन इनकी छत्री राजस्तान में नहीं है पताओ काम पर है उज्जेन MP में आप इसका स्क्रीन सोट लिजीगा आगे देखेगा देखेगा very most important person जो कहीं बार exam में भी पूचा गया है दोस्तों जिस परकार हमने राजस्तान के प्रतिक रियासत के राज़ों का साही समसान के बारे में पढ़ाता उसी परकार देखिएगा राजस्तान में एक रियासत के राजाओं का साई समसान है और उसको महासतिया के नम से जनते हैं या इनको महासतिया की छत्रिया का जाता है महासतिया या महासतिया की छत्रिया सबसे पहले आप देखेगा कि ये छत्रिया राजस्तान में का इस्तित है और हाली में एक एक्जाम हुआ था उसमें इन छत्रियों से समंदित परसन पुचा गया था कि महासतिया काँ इस्तित है उसके पहले आपको यह पता होना चाहिए कि महासतिया है क्या तो दोस्तों जो महासतिया है यह देखेगा राजस्तान की सबसे प्राचीन और राजस्तान की सबसे सकती साली रियासत हुआ करती थी मेवाड दोस्तों मेवाड के राजाओं का जो साही समसान है उसी को महासतिया क का द्यानत होता है तो उसका अंतिम संस्कार इन्हीं महासतिया में किया जाता है तो हम यूँ कह सकते हैं कि मेवाड के गुहील वंस बताओ मेवार पर कुँछ वंस राज करके गया था गुहील वंस राज करके गया था लेकिन दोस्तों यही गुहील वंस आगे जाकर राणा हमीर सिसोधिया के बाद में क्या कहलाने लगा था सिसोधिया वंस कहलाने लगा था मेवाड के गुवील वन्स या सिसोदिय वन्स का साही समसान महा सतिया कहलाता है साही समसान बताओ क्या कहलाता है महा सतिया कहलाता है अब देखीगा ये महा सतिया काम परिष्थित है और इसमें सबसे पहली चत्री किस्की है दोस्तों यदि मेवार की इतियास को सुरू से देखा जाए तो मेवार के परतापी राजाओं में परतम परतापी सासक हुए थे काल भोज या बपा रावल जिनकी चत्री नागदा में इस्तित है उसके पस्चात अगर हम यूँ कहें तो दोस्तों जैसा कि हमने पढ़ा था माराना कुंभा, माराना संगा की चत्री, माराना परताप तक की जो चत्रीया है वो दोस्तों राजास्तान के अलग-अलग जगों पर इस्तित है लेकिन दोस्तों माराना परताप के पुत्र ते अमर सिंग पर्थम और अमर सिंग पर्थम के बाद में राजस्तान मेवाड रियासत के जितने भी साशक बनेते हैं उन सब की छत्रियां बता हो का हैं इस महासतिया में इस्तित है तो हम यूँ कह सकते हैं कि जो महा सतिया है देखिएगा ये किस परकार का हैं महा सतिया जिसको मेवाड के गुवील वन्स के राजाओं का साई समसन का जाता है देखिएगा हम यूँ कह सकते हैं दोस्तों इस परकार का आपको गुवील वन्स के राजाओं का एक साई समसन दिखाए देगा और उसी को बताओ क्या कहते हैं महा सतिया अब देखिएगा ये महा सतिया है काँ पर एगजक्ट इसकी लोकेशन का है तो दोस्तों एगजक्ट य falan चिले में एक जगे प्रती है और उस जगे का नाम बताओ क्या है गंगोध बहु येदी आप से यूँ कहा जाये गंगोधी कहा इस्थितै तो दोस्तों राजस्तान में सब्यता हुमीत ती अहड अहड के पास गंगोध भूब अहड के पास और बताओ ॉदीपूर में इस्तित थे अब देखी गा एकजाम में परसण आया था महासतिया का इस्तित थे और उसमें गंगोध भूव आप्शन में थे आप्शन में थे ता तो दोस्तों इसका से उतर क्या होगा हाँगा यदि आपको यू परशन पूचा जाए महासतिया कहा इस्तित है और जिलों का नाम मिले जोदपूर जैपूर उधेपूर और चितोड़ तो आपको क्या करना है उधेपूर करना है वो दोस्तों परशन के अपने को उत्तर देना है लेकिन देखिएगा उससे भी आज प्लतिय में पहली चतरी बताओ क्सिद्टिय उसके पष्टाय नुढरे नाउट को होई अमर्शींग international कि चतरी इन कि महारान आमर्शींग पृत्तम की चतरी है इसके पश्चात दोस चतरों मेवाड रियासत के जिस भी राजा का देहान तो होया था उसका अंतिम संसकार यहीं पर होता था जैसे कि देखिएगा अमर सिंग परतम के पर साथ मेवाड के सासक बनेते करन सिंग यह देखिएगा करन सिंग की यह चत्री है करन सिंग के बाद मेवाड के सासक बनेते जगत सि उनकी यहां चत्री है, राज संहिं के बाद में राजा बने थे, दोस्तों अमर सिंह, जगत सिंह शेकेंड, जेस इस प्रकार देखिएगा और इस प्रकार यह मेवार के राजाओं का क्या है? साई समसान है जिसको क्या कहते हैं महा सतिया के नाम से जानते हैं बोरा भगत की चत्री राजस्तान की परमुक चत्रियों में एक चत्री है और उस चत्री का नाम बताओ क्या है बोरा भगत की चत्री बोरा भगत की चत्री देखेगा बोरा बगत की चत्री सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि राजस्तान में इस्तित काम पर है दोस्तों बोरा बगत की जो चत्री है देखेगा राजस्तान में यदू बन्स की जो कुल देवी है केला देवी उस केला देवी के मंदीर के सामने करूली में इस्ती थे तो दोस्तों बोरा बगत की चत्री कहां इस्ती थे केला देवी के मंदीर के सामने करूली में इस्ती थे लेकिन देखेगा इस चत्री का एक और भी दोस्तों महतपुन योगदान है और वो महतपुन योगदान क्या है देखेगा हम यह कह सकता है कि अपने राजस्तान में यदूवंस की जो कुल देवी है और बताओ यदूवंस की जो कुल देवी है उनका नाम बताओ क्या है केला दोष्टों के लड़ेवी का मंदिर मさん भी जानते हैं करोली में स्थित है देखिएगा कि इससे पहला आपको ये भी पता होना चाहिए कि करोली में भी कांपन है या कौन से परमफ परिस्तित है तो दोष्टों करोली में यह एक परवत है और उस परवत का नाम एक त्रीकुट परवत है कुछbn है एक करोली में और एक जेसल मेर में जेसल मेर का सोनारगड का जो दूर गये वो भी त्रीकुट परवत पर इस्तित है देखेगा त्रीकुट परवत करोली में हम यह कह सकते हैं कौनची देवी का मंदिर है केला देवी केला देवी का मंदिर है दोस्तों ये जो केला देवी का मंदिर है देखिएगा इस मंदिर में आपको दो मूर्तिया मिलेगी देखिएगा दो मूर्तिया कौन कौन सी है दोने दोस्तों माता जी की मूर्तिया है इसमें देखिएगा जो बाइं तरफ जिन माता जी की मूर्ति है देखिएगा लेप्ट सैड में जो मूर्ति है दोस्तों वो है चमूंडा माता की मूर्ति बताओ लेप्ट सैड में कौन सी मा माता है चमुंडा माता और इसके राइड साइड में जो मूर्ति है यह दोस्तों महालक्षमी माता की और यह जो महालक्षमी है इन्हीं को बताओ क्या कहते हैं इन्हीं को केला देवी कहते हैं या इनको अंजना माता का अवतार भी मानते हैं जो हनमान जी की माता थी इसके अला दोस्तों हनुमान जी का मंदिर इसी मंदिर के प्रांगण में बताओ किसका मंदिर है हनुमान जी का या बाला जी का मंदिर है हनुमान जी का मंदिर अब देखिएगा हम राजस्तान के लोक नर्तियों में एक राजस्तान के लोक संगीत में एक संगीत पढ़ते हैं लांगूर और लंगूरिया गीत तो दोस्तों हम यही पढ़ते हैं कि लंगूरिया गीत केला देवी के मंदिर में गया जाता है और इसको इस परकार हम याद भी कर सकते हैं कि लंगूर केले खाते हैं तो लंगूर से लंगूरिया नरते और केला से बताओ क्या होगा केला देवी लेकिन दोस्तों धान रखेगा एक्जक्ट यह जो का लांगूरिया गीत और लांगूरिया नर्त्य है यह अनुमान जी के मंदिर में किया जाता है जो कुमारी कन्याई होती है कुमारी कन्य अनुमान जी को छेड़ते वे यह लंगूरिया गीत और लंगूरिया नर्तिय करती है देखिएगा अब दोस्तों इस मंदिर के जष्ट सामने हम यूँ कह सकते हैं इस मंदिर के जष्ट सामने दोस्तों जो एक छत्री स्थित है उस छत्री को यह बताओ क्या कहते बोरा भगत की चत्री देखेगा इस मंदिर के जश्ट सामने आपको एक चत्री दिखाई देगी और उस चत्री का नम बताओ क्या है बोरा भगत की चत्री अब देखेगा इस बोरा भगत की चत्री का क्या मेत्व है दोस्तों ऐसा कहा जाता है देखेगा कि इस मंदिर के पिछ अधुचन के पीचे से और एक नदी घुजरती कहा रिखेगा और उस नदी का नाम है काली मथे आसे इस मनदीर के पीचे से कोन है नदी परभाई तो ती काली इसी लदी ऐसा खालता है दोस्तों कि जो वो शरडालू केला देवी के मंदिर में धोक लगाने जाते हैं वो सरडालू इस मंदिर में धोक लगाने के पसाध इस नदी में डूब की लगाते हैं। जब तक कुछ नधी में डुबकिनी लगाते हैं, उनकी केला देवी की जो मंदिर की यात्रा है वो पुरू नहीं माने जाती है। लेकिन ऐसा भी कहा जाता है कि कहीं बार इसकम होती है। इसकारन काली सिन लदी लदी में पानी की आवक या पानी की मात्रा कम होती है, जब दोस्तों पानी की मात्रा कम होती है तो ध्यान रखेगा उस समय बोरा बगत की पूजा होती है। और हम यूँ भी याद रख सकते हैं कि यह जो बोरा है बोरा किसका है केलों का है बोरा जी जानते हो ना जो हैल्प करते हो पेसे वगरों की या किसी समान की उसको पनिस्तानी भासा में क्या कहते हैं बोरा तो आप धान रखेगा यह बोरा किसका केलों का तो केला देवी के सामने बोरा बगत की चत्री इस्तीत है और जब काली शिल नदी में पानी की मात्रा कम होती है तो बोरा बगत की पूजा होती है आप इसका इसक्रीन सोट लीजिएगा इसके बाद देखेगा दोस्तों जो राजस्तान की प्रमुक छत्रियां है उसमें देखेगा कौन-कौन सी चत्रियां और मेहतरपूने देखेगा राजस्तान में दोस्तों एक दूर्ग है देखिएगा और इस दूर्ग का नाम बताओ क्या कुंबल गड़ दूर्ग है जिसका निर्मान माराणा कुंबा ने अपनी पत्नी कुम्बली की स्मर्ती में और अपनी शुरक्षा है तो इस दूर्ग का निर्मान करवाया था कुम्बलगडदूर्ग का इस्तित है कुम्बलगडदूर्ग राजसमन इस्तित है दोस्तों ये जो कुंबल गड़ दुर्ग है इस कुंबल गड़ दुर्ग में आपको दो चत्रियां देखने को मिलेगी देखिएगा कुंबल गड़ दुर्ग में बताओ कितनी चत्रियां मिलेगी दो । देखेगा वो दो कॉन-कॉन ची है, यह दोनों छत्रीयां दोस्तों दादा-पोतों की है, देखेगा, एक जो छत्री है, इसको पर्त्वी राज मेवार के इतियास में उडना राजकुमार का जाता है, परत्वी राज शिसो दिया या उड़ना राजकुमार की चत्री देखेगा परत्वी राज शिसो दिया या उड़ना राजकुमार की चत्री आप से अगर यूँ पूचा जाए कि का इस्तित है तो कुम्बलगदुर्ग में इस्तित है इसके अलावा दोस्तों यहीं पर एक च का जाता है हुए हम बन वाके चतरी तो दोस्तों ध्यान रखे का मुटल लडिदुर्म में बताओ कितनी चतरिया है दो से ट्रिया एक प्रत्विला ध्री सोदिया की छतरी और एक नो कुम्बा की चत्री और इन दोनों का आपस में समंध क्या था दादा पोता अब देखेगा इनकी चत्री किस परकारियां बने थी इसके रूप में मध्यन करते हैं दोस्तों महाराना कुम्बा के बारे में कहा जाता है कि महाराना कुम्बा राजस्तान में इस्तापत्यकला इसक दोस्तों अंतिम समय में ऐसा कहा जाता है कि महाराना कुंबा को एक मानसिक रोग हो गया था उनमाद नामक इनको एक बेमारी हो गई थी इस कारण महाराना कुंबा को कुंबल गड़ दुर्ग में रखा गया था और ऐसा कहा जाता है कि इसी कुंबल गड़ दुर्ग में धान कियेगा महाराना कुम्बा के दो पुत्र थे बड़े पुत्र का नाम था उदा और चोटे पुत्र का नाम बताओ क्या था रायमल था अब दोस्तों यह जो कुम्बा है वो इस उदा को ऐसा कहा जाता है प्रेशन करता पुछा जाए कि राजस्तान पार मत यह कि इसवी किनारे महरान कूंबा की चतरी कि जब पगल हो गए थैंधेह में तो इस वौ। पिता कुंबा की हत्या कर दी थी मामा देव तके किनारे और इसे जगे के आनतीम संस्कार फिला कृटा स्कृ छुनव करिया के शिजरी कले कार हुआ और यहीं प्रकुम्बा की छत्री है और दोस्तों हम सभी जानते हैं जो पिता की हत्या करता है उससे बताओ क्या कहते है पित्र हंता का जाता है तो आप ध्यान रखिएगा मेवाड का पित्री हंता कोन के लाता है उदा के लाता है मेवाड का पित्री हंता बताओ कोन पुत्र थे और एक बड़ी पुत्री थी आनंद भाई देखेगा इनकी सबसे बड़ी पुत्री का नाम क्या था आनंदी भाई था उस आनंदी भाई का विवा शीरोई के सासक जगमाल देवडा के साथ करवाया गया था और इसी रायमल का जो आनंदी भाई से छोटा पुत्र था उसका नाम था प्रत्वी राज सीसोधिया प्रत्वी रासि सोधिया के बाद में जगमाल और हम यह कह सकते हैं जेदेव इस परकार जेशिंग और सबसे छोटा था राना संगा हम यह कह सकते हैं यह इस राइमल के ही पुत्र थे तो दोस्तों आनन्दी भई का देवडा से करवाया गया और कुछ समय बाद जगमाल देवडा आनंदी भाई पर अत्याचार करने लगा था इस कारण आनंदी भाई ने अपने बड़े भाई प्रत्वी राज शिशोदिया को फोन लगाया कि तेरे जीजा जी मेरे उपर अत्याचार करते हैं और मेरी पिटे ही करते हैं तो दोस्तों परत्वीराश शिशोदिया तुरंत कुंबल गड़ से सिरोई चले गए और परत्वीराश शिशोदिया की तागत से हम सभी भली भाती परिचित है कि य इसे लिए इनको उड़ना राजकुमार कहा जाता है प्रत्वीराज शिशोद्या ने जगमाल देवडा को दंड दिया और ये वचन दिलवाया कि आगे जाकर वो आनंदिवाई को प्रेशान नहीं करेंगे लेकिन दोस्तों जगमाल देवडा प्रत्वीराज शिशोद्या को उस समय जो चूरण की कुछ गोलियां फ्यमस हुआ करती थी शिरूई की वो इनको देता है और ऐसा कहा जाता है कि प्रत्विराज शिशोदिया को ये कहता है कि शाला जी आपको भूख लगे तब आप ये गोलियां खा लेना और जब वो गोलियां लेकर अपनी पोटली में ब थी और उन में से कुछ गोलियां ये खा जाते हैं उनकी वज़े से उन गोलियों में जहर मिला वा था और उसकी वज़े से प्रत्विराज शिशोदिया की कुंबल गडदुर्ग में पहुंचते मर्ती हो जाती है इसलिए दोस्तों प्रत्विराज शिशोदिया या उड़न परत्विराज सी सोधिया उड़ता था ये तेज दोड़ता था और दोड़ने में सब की क्या बजा देता था बारा बजा देता था आप इसका स्क्रीन सोट लीजेगा आगे देखिएगा दोस्तों हम यह कह सकते हैं कि राजस्तान की जो परमुक छत्रिया है देखिएगा राजस्तान की जो परमुक छत्रिया है उसमें दोस्तों एक छत्री आती है और उस चत्री का नाम है जोगीदास की छत्री जोगीदास की छत्री देखिएगा जोगी दास की चत्री राजस्तान में का हिस्तित है दोस्तों जोगी दास की जो चत्री है द्यान रखिएगा ये उदेव पूर वाटी जुन-जुनों में हिस्तित है बताओ जोगी दास की चत्री का हिस्तित है उदेव पूर वाटी और बताओ उदेपूर वाटी का इस्तित है तो हम यू कह सकते हैं कि उदेपूर वाटी जुन जुनुम इस्तित है अब देखिएगा ये छत्री किस परकार की है दोस्तों ये जो छत्री है वो अपने आप में राजस्तान की चित्रकला में भी अपने एक महतोपूर योगदान रखती है देखिएगा ये छत्री किस परकार की है दोस्तों इस छत्री के उपर जो पेंटिंग की गई है ये धान रखिएगा हमने राजस्तान की चित्रकला में पढ़ा था बीती चित्रन और बीती चित्रन की हमने तीन विदियां पड़ी थी प्रेश को बुनो प्रेश को सको और साधरन बीती चित्रन जो गिल्ली दिवार पर चित्रन होता है उसे फ्रेश को भुनो का जाता है और फ्रेश को भुनो के लिए हम यू कह सकते हैं यह च्छत्री फेमस है और दिखिएगा यह जो च्छत्री है दोस्तों इस शत्री में आपको इस परकार की कलाक करतियां दिखाए देगी इस परकार की हम यूँ कह सकते हैं छत्री बनी भी है उदेपुर वाटे जुनुनु में और बताओ इस शत्री का नाम क्या है जोगी दास की छत्री इस परकार देखिएगा अलग अलग कलर्स का इस शत्री में परियोग किया गया है अब देखिएगा इस शत्री के निर्मान करता कौन थे और यह शत्री किस कलाकार दुवारा चित्रित की गई थी तो दोस्तों इस शत्री के निर्मान करता इसके अलावा इस चत्री के जो चित्रकार थे निर्मान करता और जो चित्रकार थे उनका नाम ता दोस्तों देवा वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट परसन है जोगी दास की चत्री का इस्तित है उधी पुर्वाटी जुन्जुनु में इस्तित है और इसके निर्म करता और चित्रकार कुन थे देवा थे और दोस्तों यह जो छत्री है यह देखिएगा बीती चित्रण में प्रेश को बुनो के लिए प्रसीद है बीती चित्रण में बताओ यह किस के लिए प्रसीद है तो दोस्तों बीती चित्रण में यह कला फ्रेश को बुनो पद्दति के लिए प्रसीद है ध्यान रखिएगा इसके अलावा देखिएगा राजस्तान की जो परमुक छत्री है उसमें दोस्तों एक गोपाल सिंग की चत्री गोपाल सिंग की चत्री और दोस्तों गोपाल सिंग की जो चत्री है यह अपने राजस्तान में इस्तित है करोली में बताओ गोपाल सिंग की चत्री का इस्तित है करोली में इस्तित है इसके अलावा देखिएगा राजस्तान की प्रमुक चत्रियों मे एक छत्री है जिसका नाम है राव सेखा की छत्री राव सेखा की छत्री देखिएगा राव सेखा की छत्री इस्तित है पर्शू रामपुरा और बताओ पर्शू रामपुरा भी का इस्तित है जुनू में इस्तित है देखिएगा कौन थे ये राव सेखा तो दोस्तों ऐसा कहा जाता है कि आमेर रियासित पर कच्छा ववन्स का राज था इनको कच्छा ववन्स के सासक इसली और जाता है क्योंकि ये भगवान राम के छोटे पुत्र कुछ के वनसज थे ऐसा कहा जाता है कि आमेर के खचावव वनसो के राजाओं में एक सासक बनाता जिसका नाम था रामदेव या राजदेव दोस्तों उस रामदेव या राजदेव के दो पुत्र थे एक का नाम था नरा और एक का नाम था सेखा नरा के वनसज आगे जाकर नरूका के लाए और राम देव ने या राज देव ने अपने पुत्र नरा को अलवर वाला पाट दिया और उनका जो पुत्र था छोटा सेखा सेखा को सिकर चुरू और जुनुनु का पाट दिया सेखा जी का राजका था सिकर चुरू और जुनुनु में इस कारण दो दोस्तों ये राजस्तान की चत्रियों से संबंदित एक महतुपन वीडियो था यदि आपको पिसंद आए तो आप इसे लाइक और शेयर करना ने भूले और इसी परकार आपको वीडियो मिलते रहेंगे धन्यवाद